दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आपको याद होगा कि अभय सिंह चौटाला यानी इनेलो के सर्वे सर्वा अपने भाषणों में, मीडिया के साथ वार्तालाप में, प्रेस कॉन्फ्रेंस में या इंटरव्यूज में साफ तौर पर कह रहे थे कि इस बार हरियाणा का मुख्यमंत्री मैं बनूंगा। पत्रकार सवाल कर रहे थे, भाई आप कैसे बनेंगे, आपकी तो 90 में से पिछली बार एक सीट रही थी, वो कौन सा फार्मूला है जिसके तहत आप हरियाणा के मुख्यमंत्री बनने का दावा कर रहे हैं? तो abhay chautala हिसार समझा रहे थे कि इस बार बसपा सपा गठबंधन कम से कम हरियाणा में 20-25 सीटें जीतेगा और हम किसी को समर्थन देने नहीं जाएंगे, बल्कि हमारी इतनी सीटें होंगी कि कांग्रेस या भाजपा की हमें सपोर्ट करना, हमें समर्थन देना सरकार बनाने के लिए मजबूरी हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, ऐसा हो नहीं सका। आपके सामने है जो दुर्गति ताऊ देवीलाल या चौटाला परिवार की इन चुनावों में हुई है, शायद कभी नहीं हुई। और इससे बड़ी दुर्गति और क्या हो सकती है कि स्वयं इनेलो के मुखिया अभय सिंह चौटाला तक अपना, अपनी सीट हार गए, चुनाव हार गए। कहां तो सीएम बनने जा रहे थे, कहां वो बीस पच्चीस सीटें ही लाने का दावा कर रहे थे और दो सीट पर सिमट गए। ये तो हुआ नंबर वन मुद्दा। अब हम एक और पार्टी की बात कर लेते हैं। इसी तरीके से आम आदमी पार्टी, आपने कांग्रेस की बात नहीं मानी, कांग्रेस के साथ समझौता नहीं किया पांच सीटें तो सरेआम कांग्रेस आप पार्टी को दे रही थी, लेकिन अंदर खाने ऐसी थी कि पाँच से दस तक भी सीटें आपको दी जा सकती हैं। ये ऊपर से राहुल गांधी का दबाव था, जबकि हुड्डा जी तो बार-बार यही कह रहे थे हमें किसी के साथ समझौते की ज़रूरत नहीं है, हम अकेले जीतने में सक्षम हैं। लेकिन राहुल गांधी की बात न मानकर कांग्रेस ने भी गलत किया और आम आदमी पार्टी ने भी कांग्रेस से समझौता ना करके गलत यानी गलत फैसला लिया। अरविंद केजरीवाल भी यही दावा कर रहे थे कि हमारे बिना कोई सरकार हरियाणा में नहीं बनेगी, और वो दावा कर रहे थे कि मैं भी हरियाणा का बेटा हूं, हिसार में पैदा हुआ हूं और हमारी पार्टी इन चुनावों में बहुत अच्छा करेगी। और उनका भी लगभग यही आंकड़ा था कि हम हरियाणा में कम से कम बीस पच्चीस सीटें जीतेंगे और जब हम इतने सीटें जीत जाएंगे तो कांग्रेस या भाजपा को इतनी सीटें नहीं मिलेंगी कि वो अपने दम पर बहुमत में आ जाएं। इसलिए हरियाणा में जो भी सरकार बनेगी वो हमारे समर्थन से बनेगी, हमारी शर्तों पर बनेगी, यानी हमारे बिना हरियाणा में सरकार नहीं बनेगी। ऐसे दावे चुनावी सभाओं में और पत्रकारों के सी-, के साथ बातचीत में, इंटरव्यू में आप मुखिया अरविंद केजरीवाल भी करते रहे। लेकिन दोस्तों, जब मतलब चुनावों का परिणाम आया तो वही दुर्गति इनेलो वाली आपकी भी हुई। इनेलो को दो सीटें तो मिल गई, लेकिन आप तो जितनी सीटें लड़ी थी तीन चार तो उनके बीच में ही छोड़कर भाग गए, चुनावों का सामना ही नहीं किया। जो पिचासी छियासी जो उम्मीदवार लड़े, यानी किए तो उन्होंने नब्बे से पूरे नब्बे सीटों पर खड़े किए थे, लेकिन तीन चार उन्हें बीच में बीच मझधार में छोड़कर भाग गए। तो उन पिचासी छियासी उम्मीदवार जो चुनाव लड़े थे, थोक के भाव में सबकी जमानत जब्त हो गई। सिर्फ अटेली में अतरलाल आपका उम्मीदवार अपनी जमानत बचा पाया। और उसके बारे में भी ये कहा जाता है अतरलाल के कि उसकी अपनी जमीन है, वो पहले भी बसपा से चुनाव लड़ा था और दूसरे नंबर पर रहा, और इस बार भी आरती राव से मात्र तीन हजार पिचासी वोटों से हारा है, यानी उसकी जमीन अपनी है। वो पहले अकेले बसपा के चुनाव पर लड़ा था, तब भी दूसरे नंबर पर रहा था, और इस बार भी वो दूसरे नंबर पर रहा। इस बार इनेलो बसपा का गठबंधन था, जीता नहीं, लेकिन आरती राव बमुश्किल ये सीट बचा पाई या कांग्रेस ये सीट बमुश्किल बता, बचाती रही। कई बार वो पीछे चल रही थी, कभी आगे कभी पीछे, वो बात अलग है, किस्मत ने उसका साथ दिया और वो तीन हज़ार पिचासी वोट से जीत गई। तो दोस्तों, कहने का तात्पर्य ये है कि अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि चौटाला परिवार का अब क्या होगा, ताऊ देवीलाल परिवार की राजनीति का क्या होगा, भजनलाल परिवार की राजनीति का क्या होगा। चौधरी बंसीलाल की भी कोई बहुत अच्छी स्थिति नहीं है, एक सीट जीतना, और भव्य बिश्नोई तो आपको मालूम है चुनाव हार ही गए हैं। तो दोस्तों, मुद्दा खैर असली मेरा ये था कि जो स्थिति इनेलो की हुई है तो नहीं लगता कि भविष्य में वो कभी सरकार बनाने की स्थिति में आएंगे। फिलहाल तो कम से कम ऐसा ही है। जजपा भी की भी दुर्गति हुई, इनेलो की भी दुर्गति हुई, आपकी भी दुर्गति हुई, और चुनावी परिणामों ने इन्हें कहीं का नहीं छोड़ा राजनीतिक रूप से। लेकिन मुझे एक बार और की शंका है, मतलब चिंता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि दिल्ली में भी इस बार अरविंद केजरीवाल का जादू ना चले। चूंकि जो दिल्ली से सटा हरियाणा है, तीनों तरफ से सटा हुआ हरियाणा है, और काफ़ी मेहनत भी आप पार्टी कर, कर रही थी, लेकिन बीच में कुछ हालात ऐसे हुए, चाहे वो आप पार्टी के बड़े नेताओं का जेल जाना हो, जाना रहा हो, या उनके गलत फैसले रहे हों, हरियाणा में एक बार वो एक तीसरी ताकत के रूप में उभरते दिखाई दे रहे थे, लेकिन जिस तरीके से जो रिजल्ट अब आए हैं, सबकी जमानत जब्त हुई है एक को छोड़कर, तो मुझे तो शंका ये भी हो रही है कि कहीं दिल्ली में भी आपकी लुटिया इस बार अगली साल होने वाले चुनावों में न डूब जाए। आप और कांग्रेस को बहुत घाटा हुआ है, इंडिया गठबंधन को भी धक्का लगा है, और हरियाणा के चुनावों से भाजपा को बूस्टर जो डोज मिली है, नया जीवन मिला है और इसका फायदा भाजपा को आने वाले अन्य विधानसभा चुनाव, चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे बिहार हो, चाहे दिल्ली हो, चाहे और हो, उनमें मिलने की संभावनाएं व्यक्त की जा रही हैं और आप पार्टी के दिल्ली में कमजोर कमजोर होने की अटकलें शुरू हो गई हैं। तो दोस्तों, ये था मेरा मुद्दा कि जो इनेलो और आप दावा कर रहे थे कि हमारे बिना सरकार नहीं बनेगी, अभय abhay chautala तो खुद सीएम बनने का दावा कर रहे थे, लेकिन दोस्तों इतना किसी ने नहीं सोचा था कि इनके उम्मीदवारों की भारी संख्या में जमानत तक नहीं बचेगी। तो दोस्तों, ये था इन दोनों पार्टियों के भविष्य के ऊपर कि इनेलो का और आपका भविष्य क्या होने वाला है। देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं फिर कल।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।